Hello everyone, welcome to CA Raman Luthra classes. तो आज Punjab National Bank SO credit का एग्जामिनेशन हो गया। मेरे को लाइफ में कभी भी इतने मेल, कॉल, टेक्स्ट नहीं आए जितने आज आए होंगे। बताते हुए कि सर प्रोफेशनल नॉलेज का एग्जाम देते हुए मजा आ गया। जो इनिशियल रिएक्शन आया वो ये था कि सर प्रोफेशनल नॉलेज बहुत इजियर पार्ट पे था। इजियर पार्ट क्यों था? क्योंकि ऑलमोस्ट जो क्वेश्चन आए वो देखे दिखाए एमसीक्यू से, डायरेक्टली एमसीक्यू से क्वेश्चन आ गए। साथ ही साथ अगर बात करें तो कंटेंट से क्वेश्चन आए बड़े सारे। अगर हम स्कीम्स को हटा दें जो अपने आप में एक डिफरेंट एरिया, एक बड़ा एरिया है, उसके अलावा जो टेक्निकल पार्ट आए ऑलमोस्ट सारे के सारे क्वेश्चंस आपने किसी भी कंटेंट को रेफर कराओ उसमें से डायरेक्टली हिट करें, ठीक है जी। अब अगर दूसरे पार्ट की बात करें जिसमें क्वांट्स, रीजनिंग, इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे गए, ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा ट्रिकी हो गया। इसमें क्वांट्स के 50 क्वेश्चन थे, रीजनिंग के 25 और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन। सबने कहीं ना कहीं रीजनिंग को थोड़ा डिफिकल्ट पाया। अब जो लास्ट ईयर की आपकी कट ऑफ थी क्वांट की 5 नंबर, रीजनिंग की 5 नंबर, शायद इंग्लिश की 6 नंबर थी, इसमें से किसी एक पार्ट की 6 नंबर की कट ऑफ थी। अब एक्सपेक्टेड अगर क्वांट्स और इंग्लिश में रिटेन भी कर ले प्रीवियस ईयर की कट ऑफ की, बट रीजनिंग के अंदर इनको कट ऑफ थोड़ी सी गिरानी पड़ेगी अगर इनको लोगों को बुलाना है इंटरव्यू के लिए। मैं एक्सपेक्ट करूँ क्या पता है 5 नंबर की कट ऑफ गिर के 3 नंबर पे आ जाए, 3 नंबर पे कट ऑफ आ जाए, बाकी आगे देखा जाएगा जब रिजल्ट अनाउंस होगा। वही अगर प्रोफेशनल नॉलेज की बात करें, इतने सारे क्वेश्चन देखे दिखाया है, फिर भी मेरे को ऐसा लगता है अगर आप 17 क्वेश्चन सही कर पाए, 17 या उससे अबव क्वेश्चन सही कर पाए, तो आपको इंटरव्यू में बुलाया जा सकता है, उसके अच्छे खासे चांसेस हैं। अब हम सारे के सारे क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। 46 क्वेश्चन मैं गैदर कर पाया और ये मैं इसीलिए कर पाया क्योंकि बड़े सारे स्टूडेंट्स ने हेल्प करी मेरे को क्वेश्चंस को बनाने के अंदर, साथ में बड़े सारे स्टूडेंट्स ने पुश करा, सर क्वेश्चंस बनाओ, मजा आ गया, आप देखना चाहते हैं हम कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आए। तो ये 46 क्वेश्चन मैं गैदर कर पाया। बाकी के जो 4 क्वेश्चन बचे वो आप बताएंगे। साथ ही साथ हर एक क्वेश्चन के ऊपर आप अपना कमेंट देंगे, बोलेंगे अगर ये क्वेश्चन आपको गलत लग रहा है आप बताएंगे सर क्वेश्चन नंबर ये है, हमें ये गलत लगता है, हमारे हिसाब से फ्रेम ऐसे करा गया था क्वेश्चन को, हमारे हिसाब से आंसर अलग है। जो बेस्ट की निकल कर आएगी उसको मैं कमेंट्स में सबसे ऊपर पिन कर दूंगा। जो भी आगे आने वाले स्टूडेंट्स हैं जो पीएनबी का एग्जामिनेशन देंगे, CreditOfficer का एग्जामिनेशन देंगे, आप प्लीज इस आंसर की के ऊपर जज मत करना कि पेपर इजी रहा डिफिकल्ट रहा। यहाँ पर तो आपको देखो प्लेन क्वेश्चन बता दिया गया, आप जब एग्जाम देने जाओगे तो वहां पर ऑप्शंस दिखे जाएंगे, ऑप्शंस बड़े ट्रिकी होते हैं। हम आपको दिखेगा हाँ जी मैं तो इसमें 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पा रहा हूँ, बट एग्जामिनेशन में वही नंबर गिर के आ जाएगा, ठीक है ना। चलो बात को स्टार्ट करते हैं मॉड्यूल नंबर 1 से, जो आपका बेसिक ऑफ credit या banking के ऊपर है। एक इजी क्वेश्चन है, जब भी हम बेसिक्स को पढ़ते थे आपको मैंने अलग अलग टाइप के banking के जो तरीके होते हैं लेंड करने के, credit डिलीवरी का जो टाइम होता है, credit डिलीवरी का जो टाइप्स होता है, उसके अंदर बताया था जी sole banking, multiple banking, consortium lending, syndication. एक इजी क्वेश्चन है कि मल्टीपल लेंडिंग कर रहे हैं, अलग अलग बैंक्स मिलकर लेंडिंग कर रहे हैं ग्रुप बना के, तो इसके अंदर करेक्ट आंसर था कंसोर्शियम लेंडिंग। अब हम अलग अलग जो कॉन्सेप्ट है उनको रिवाइज नहीं करेंगे, आज हम आंसर की को डिस्कस करने आए। तो इसके अंदर सिंडिकेशन काफी लोग कह रहे हैं जो कि गलत है, सिंडिकेशन नहीं होगा, कंसोर्शियम लेंडिंग ही सही आंसर है अगर ग्रुप बना के लोन दिया जा रहा है। सिंडिकेशन के अंदर क्या होता है कि एक बंदा लोन दे देता है फिर उसको डाउन सेल करता है, वो वाला केस नहीं था यहाँ पे, ठीक है ना।
चलो क्वेश्चन नंबर टू है, which of the following is not a current asset. अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस की बात करें, मैंने आपके साथ सात दिन पहले एक वीडियो शेयर करा था जिसमें मैंने कुछ पॉइंट्स को आपके सामने रखा था। रेशियोज कर लो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर लो, आ, आप credit जो असेसमेंट का पार्ट है जिसके अंदर अलग-अलग फैसिलिटीज आती है, मॉड्यूल फोर का जो पार्ट है वो कर लो, आप हाउसिंग लोन कर लो, एजुकेशन लोन कर लो, आईरैक कर लो, आईरैक नॉर्म्स इनकम रिकग्निशन जिसमें एनपीए क्लासिफिकेशन होता है वो कर लो, साथ में आप कर लो पीएसएल। आप देखेंगे अगर आपने इन टॉपिक्स को भी करा होता तो आप ये एग्जामिनेशन इजीली क्लियर कर लेते हैं। सात दिन के अंदर पढ़ के आप इस एग्जाम को क्लियर कर सकते थे। चलो पढ़ेंगे। रेशियो एनालिसिस से आपके पाँच से छह क्वेश्चन आए, कोई न्यूमेरिकल नहीं आया बट लॉजिकल क्वेश्चन आए, डायरेक्टली आपके एमसीक्यू से उठा के क्वेश्चन पूछे गए। मैं आपको बताऊँगा कौन सा डायरेक्टली उठा हुआ क्वेश्चन है। चलो, which of the following is not a current asset. बहुत ही इजी क्वेश्चन, सन्ड्री क्रेडिटर, हमें क्रेडिटर क्या एसेट होता है, तो इजी क्वेश्चन। सेकंड पार्ट आता है। अच्छा, इस क्वेश्चन की बात करें, थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन था, लॉजिकल क्वेश्चन था। कह रहे करंट रेशियो अगर टू इज टू वन है, what will be the impact on current ratio if goods are purchased on credit. अब आपको लगेगा हाँ यार देखो credit पे परचेज कर रहे हैं, लाइबिलिटीज भी बढ़ रही है हमारी और हमारा करंट एसेट भी बढ़ रहा है, तो कांस्टेंट आना चाहिए। ये आंसर गलत है आपका। करंट रेशियो डिक्रीज करेगी क्योंकि यहाँ पे जो लाइबिलिटीज बढ़ रही है वो प्रोपोर्शन रेशियो में ज्यादा होने वाली है। इसको एग्जामिनेशन, इसको एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया था आपकी क्लासेस में, और सेम क्वेश्चन को आपका एमसीक्यू के टेस्ट में रखा गया था, सेम डिट्टो क्वेश्चन को। आपको अगर इसको एग्जाम्पल से समझाएँ जी, आपका एक लाख रुपए के आपके करंट एसेट्स हैं और फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के आपकी करंट लाइबिलिटीज हैं। अब कह रहे हैं कि आपने कुछ गुड्स को परचेज करा credit के ऊपर, मान लेते हैं आपने फिफ्टी थाउजेंड के गुड्स को परचेज करा credit पे, इस केस में आपकी लाइबिलिटी वन लाख रुपीज की हो जाएगी। स्टॉक खरीदा तो करंट एसेट्स भी बढ़ जाएँगे। अब करंट एसेट्स आपके हो जाएँगे one fifty, one lakh fifty thousand के। तो पहले आपकी करंट रेशियो थी टू इज टू वन, जो कि अब घट के रह जाएगी one point five is to one, ठीक है ना। तो यहाँ पर current ratio will decrease as it is question उठा के डाला हुआ है। डेट इक्विटी क्या मेजर करता है, solvency, as it is question डाला हुआ है, as it is. Debt equity ratio क्या मेजर करता है, सॉल्वेंसी। चलो, dash ratio is calculated by deducting dash, as it is question डाला हुआ है। क्विक रेशियो निकाली जाती है स्टॉक को डिडक्ट करने के बाद। आपका करंट रेशियो से क्विक रेशियो कैसे फर्क करता है, इसमें हम जो आपके असेट्स होते हैं जो इजीली रियलाइज नहीं होते, जिसके अंदर प्रीपेड एक्सपेंसेस या फिर आपका स्टॉक आता है जो क्विक नेचर के नहीं होते, जल्दी पैसे को रियलाइज नहीं करते, उसको निकालने का एक फॉर्मूला दिया गया जिसमें लिक्विड एसेट्स को हम करंट लाइबिलिटी से मेजर करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर बोला क्विक रेशियो कैसे निकलती है, स्टॉक को डिडक्ट करने के बाद किधर से, करंट एसेट्स में से, ठीक है ना। क्वेश्चन की फ्रेमिंग बेटर हो सकती है बट अभी जल्दबाजी में किया ना, इसलिए थोड़ा सा क्वेश्चन बढ़िया नहीं है। Okay, सिक्स क्वेश्चन आता है, impact on quick ratio in case of cash received from trade receivables. हमारे ट्रेड रिसीवेबल्स हैं, उन्होंने अगर हमें कैश दे दिया तो क्विक रेशियो पे क्या इंपैक्ट आएगा। अगर बात करी जाए ट्रेड रिसीवेबल्स की और कैश की, दोनों के दोनों क्विक एसेट्स हैं, कोई भी इंपैक्ट नहीं आने वाला आपकी क्विक रेशियो के अंदर। अगर ट्रेड रिसीवेबल ने पैसा दे दिया तो लिक्विड एसेट्स तो वहीं के वहीं रहे, ट्रेड रिसीवेबल भी एक लिक्विड एसेट है और कैश भी एक लिक्विड एसेट है। चलो question number 7, what is added back to the numerator and denominator while calculating DSCR? जब ये क्वेश्चन को डिस्कस करा जा रहा था, जब ये कॉन्सेप्ट को पढ़ाया जा रहा था, मैंने आपको बोला था कि डीएससीआर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रेशियो है अगर आप टर्म लोन की असेसमेंट करने वाले हैं। इस रेशियो पे स्पेसिफिक आपका क्या कहते हैं फोकस करा गया था, क्योंकि आप बैंकर, आपका असेसमेंट ही डीएससीआर पे होगा जो भी आप टर्म लोन देंगे। तो यहाँ पर आपको इंटरेस्ट ऑन टर्म लोन को एड बैक, आपका जो भी आपका जो आता है ना क्या कहते हैं cash available for, uh, debt service, earnings available for debt service, उसके अंदर आप इंटरेस्ट को एड बैक करते हैं और आप उसमें डिवाइड करते हैं, कंपेयर करते हैं जो आपको इंटरेस्ट की पेमेंट करनी है प्लस जो आपको इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करनी है। तो यहाँ पर बोल रहा है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में क्या आएगा, तो कह रहा है भाई न्यूमरेटर में भी इंटरेस्ट आएगा, डिनोमिनेटर में भी इंटरेस्ट आएगा। अगर आपको डीएससीआर का फॉर्मूला आपने रट्टा भी मार रखा है तो आप उससे भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। चलो, which of the following asset is not depreciable, not depreciated, तो इसका आंसर है लैंड। अगर स्केड्यूल 3 का लेक्चर देखा हुआ है, बेसिक्स भी आते हैं तो इसको आप अटेंड कर पाएँगे। अभी तक जो आपके 9 क्वेश्चन आए डायरेक्टली कंटेंट डायरेक्टली एमसीक्यूज है। अभी तक 9 क्वेश्चन के अंदर अगर आपने, नहीं 8 क्वेश्चन है ना, 9 नहीं 8 क्वेश्चन, मजा आ गया सर, 8 क्वेश्चन बढ़िया लग रहे हैं। मॉड्यूल नंबर 3 पे जाते हैं। मॉड्यूल नंबर 3 अपने आप में एक बड़ा मॉड्यूल है, बट उसमें से क्वेश्चन काफी कम रहे। फर्स्ट क्वेश्चन रहा, uh, which of the following is not a source of long term loan. अगर आपने मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट का लेक्चर देख रखा है, कैपिटल मार्केट इंस्ट्रूमेंट का लेक्चर देख रखा है, इसमें मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट जो शॉर्ट टर्म लोन के लिए होते हैं उसमें कमर्शियल पेपर को एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है ना। इजी क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भी इजी क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन आपको कुछ 7 डेज पहले की वीडियो जिसमें मैंने बोला था, अ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर अगर आप break even analysis, PV ratio, contribution वाला क्वेश्चन कर लेते हैं तो काफी है। एक क्वेश्चन वहीं से, सेल प्राइस पर यूनिट दे रखा है 20, फिक्स्ड कॉस्ट दे रखा है 10,000, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दे रखा है 10। कह रहा है कि आप कैलकुलेट करें कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अब इसमें बड़े सारे आंसर दे रखे हैं, समझ में आ रहा है जी कंट्रीब्यूशन क्या होता है, जो भी आपका सेल प्राइस है लेस वेरिएबल कॉस्ट, तो contribution is 10 rupees per unit, 20 less 10 आपका sale price less variable cost is equal to 10, ये कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आता है। चलो एमआरआर, जो आपके पहले हम 30-35 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, एक क्वेश्चन हमारे कोर्स से बाहर आया, वो है एमआरआर का। इसके अंदर हमने इसकी डेफिनेशन, इसकी फुल फॉर्म नहीं दे रखी थी मंथली रिकरिंग रेवेन्यू के रिस्पेक्ट में। अगर इसकी प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में बात करें तो ये यूज करा जाता है, बट, uh, थियोरेटिकली हमने इसको अभी तक नहीं समझाया था अपने कोर्सेज के अंदर, ठीक है ना। आगे के लिए नोट कर लिया मंथली रिकरिंग रेवेन्यू, ओके जी।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉड्यूल नंबर 4 आते हैं credit मैनेजमेंट के ऊपर। कितने क्वेश्चन आए? 12 क्वेश्चन आए credit मैनेजमेंट। जो मैंने आपको बोला था आप छोड़ के नहीं जा सकते, मॉड्यूल नंबर 4 को छोड़ के नहीं जा सकते। क्यों नहीं छोड़ के जा सकते? एग्जाम के लिए तो छोड़ के जा नहीं सकते। प्लस आपका जो इंटरव्यू होगा वो credit मैनेजमेंट और रेशियो एनालिसिस के ऊपर ही होने वाला है। जिन स्टूडेंट्स ने रट्टे मार लिए 500 क्वेश्चन के, 1000 क्वेश्चन के, वो इंटरव्यू में बहुत हिलने वाले हैं। उनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, रट्टे मार रखे हैं, इंटरव्यू तक पहुँच गए हैं, बट इंटरव्यू को क्रैक करना सिर्फ नॉलेज के ऊपर है। अगर आपके पास नॉलेज है, अलग फैसिलिटीज कैसे वर्क करती हैं, रेशियोज निकालने का क्या इंटेंट है, क्यों निकाली जाती है, तभी आप इंटरव्यू क्रैक कर पाएँगे, ठीक है ना। चलो credit मैनेजमेंट की बात करेंगे। मैं इतना स्ट्रेस क्यों दे रहा हूँ? अगर आपने रट्टे मार के एग्जामिनेशन को निकाल भी लिया, आप निकाल भी लेंगे, उसके बाद पढ़ना बहुत जरूरी है इंटरव्यू के लिए। चलो क्वेश्चन नंबर 12 आता है, which type of charge is registered when loan is granted on the security of life, uh, L I C वगैरह होती है ना, उसके अगेंस्ट अगर आप लोन देते हैं तो उस केस में कौन सा चार्ज क्रिएट होता है। फर्स्ट आपका जो लेक्चर है credit मैनेजमेंट का टाइप ऑफ चार्ज के अंदर एल आई सी का एग्जाम्पल लेके समझा रखा है कि इसको हम असाइन करते हैं, असाइन करते हैं। एल आई सी का एग्जाम्पल लेके समझा रखा है क्योंकि इंश्योरेंस के बारे में तो एक ही हमारे पास एग्जाम्पल है ना। चलो 13 बात करेंगे, 13 question, current asset minus current liability. देखो ये आपका फाइनेंशियल, अ, स्टेटमेंट में भी जा सकता था, बट ये स्पेसिफिकली आपका credit मैनेजमेंट का पार्ट है, इसलिए हमने इस क्वेश्चन को credit मैनेजमेंट इंक्लूड करा। क्या कहता है, करंट एसेट से अगर हम करंट लायबिलिटी को लेस करते हैं, उस पे बैंक बोरिंग जो शॉर्ट टर्म की बैंक बोरिंग है, इसमें बैंक बोरिंग शॉर्ट टर्म की होनी चाहिए, उसको एक्सक्लूड कर देते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है, तो यह है वर्किंग कैपिटल गैप। इसी के बेसिस पे तो बैंक फाइनेंस करता है, तो working capital gap is the correct answer. चलो प्रोजेक्टेड टर्नओवर के ऊपर आपके 3 क्वेश्चन आए जी। Limit on loan under projected turnover method, कहीं से भी पढ़ रखा हो आपने, आप ये क्वेश्चन सही मार्क करके आए होंगे, 5 करोड़, ठीक है जी। Uh, what is the limit on working capital loan, जो परसेंटेज के बारे में क्वेश्चन दे रखा था कि प्रोजेक्टेड टर्नओवर के अंदर कितना परसेंटेज हम वर्किंग कैपिटल लोन दे सकते हैं। आपको दोनों क्वेश्चन दिए गए थे एमसीक्यूज के अंदर, कितना परसेंट वर्किंग कैपिटल होगा वो 25% है ऑफ टर्नओवर, कितना परसेंट लोन हो सकता है वो है 20%, वो है 20%। स्पेसिफिकली दोनों क्वेश्चन को इंक्लूड करा गया था ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके, आप इस क्वेश्चन को एग्जामिनेशन में गलत करके ना आए। अगर वर्किंग कैपिटल का अमाउंट पूछता तो 25% अ, क्या कहते हैं आंसर होता, अगर लोन का अमाउंट पूछा तो 20% ऑफ प्रोजेक्टेड टर्नओवर, ठीक है जी। चलो वर्किंग कैपिटल के ऊपर आपका सेकंड लेक्चर जिसके अंदर 22 मिनट का लेक्चर है, जिसमें फर्स्ट टॉपिक ही हमने information technology and software service को अगर आपको वर्किंग कैपिटल फाइनेंस देना है उसको डिस्कस कर रखा है। पहला पॉइंट ही वही है जिसमें बोला गया कि कितने रुपए तक का लोन दिया जा सकता है 20% प्रोजेक्टेड टर्नओवर के ऊपर। अब इसका आंसर है 2 करोड़ रुपीस। पहला पॉइंट ही यही था हमारे working capital lecture number 2, 22 minute का लेक्चर, पहला पॉइंट। चलो Seventeenth question, if an entity is having negative working capital, logic के ऊपर आ गया फिर भी भाई नेगेटिव वर्किंग कैपिटल हो गया, करंट एसेट्स हमारे ज्यादा है, करंट, करंट एसेट्स हमारे कम है करंट लाइबिलिटी से, करंट लाइबिलिटी ज्यादा हो रही है, वर्किंग कैपिटल निकालते कैसे, current assets less current liability, कह रहे हैं नेगेटिव में है तो मतलब करंट लाइबिलिटी ज्यादा है, तो इसका आपको एक, अ, स्टेटमेंट को करेक्ट चूज करना था। इसका मतलब क्या है, नीचे बड़े सारे ऑप्शन दे रखे थे, कह रहे इसका मतलब क्या है अगर नेगेटिव वर्किंग कैपिटल है तो, कह रहा है company current liability is more than its current assets, current liability ज्यादा है। चलो क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है सीजनल कैश फ्लोज है, आपके सीजनल कैश फ्लोज है तो किसके बेसिस पे आपको वर्किंग कैपिटल असेसमेंट करनी चाहिए, कैश बजट मेथड। इसमें और क्या ही इजी हो सकता है, जो आपके क्या कहते हैं वर्किंग कैपिटल असेसमेंट के मेथड से, उसमें टर्नओवर के ऊपर 3 क्वेश्चन, एमपीबीएफ के ऊपर क्वेश्चन नहीं आया, एमपीबीएफ का क्वेश्चन नहीं है ना, एमपीबीएफ का शायद कोई क्वेश्चन नहीं आया। अगर कोई मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस के ऊपर क्वेश्चन आया तो आप बताएँगे वो, ठीक है ना। चलो कैश बजट मेथड, इसके अंदर अलग अलग कैश के बेसिस पे आपको एक credit क्या कहते हैं लिमिट डिसाइड करी जाती है, क्योंकि आपका सीजनल काम है, आपको एक टाइम के अंदर ज्यादा कैश चाहिए और दूसरे टाइम्स में नहीं चाहिए। अगर इसमें कोई आ, क्या कहते हैं एग्जाम्पल दे रखा था किसी इंडस्ट्री का तो वो भी आप बता सकते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 19 आपकी नॉन फंड बेस्ड लिमिट के अंदर कहा कि कौन सी परफॉर्मेंस गारंटी होती है, परफॉर्मेंस गारंटी टाइप बता रहा है, जिसके अंदर पब्लिक जो टेंडर्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उसके अंदर कौन सी परफॉर्मेंस गारंटी दी जाती है, किस फॉर्म में। आपका नॉन फंड बेस्ड का जो लेक्चर है उसके अंदर बिड बॉन्ड्स को स्पेसिफिकली एक्सप्लेन करा गया है। बिड बॉन्ड्स इसका आंसर है, जिसके अंदर हम बिड बॉन्ड के थ्रू क्या कहते हैं, जो भी टेंडर लेने वाला होता है वो अपनी बिड्स प्लेस करता है, कहता है मैं परफॉर्म करूँगा, नहीं करूँगा तो ये मेरे बिड्स, ये जो मेरे बॉन्ड्स है इसको आप रख लेना, ठीक है ना। तो परफॉर्मेंस गारंटी के रिस्पेक्ट में बोला जाता है, बिड बॉन्ड सबमिट कराए जाते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 20 आपका credit जो मैनेजमेंट का मॉड्यूल है उसके अंदर दो तीन अदर देन, अ, मतलब जो आपके मेन credit फैसिलिटीज है उसके अलावा चीजों को रखा गया था, उसमें से एक था माइक्रो फाइनेंस लोन। काफी एग्जामिनेशन के अंदर माइक्रो फाइनेंस के क्वेश्चन आए, इसलिए इसको मैंने credit मैनेजमेंट के मॉड्यूल में रखा। अब माइक्रो फाइनेंस लोन किस मतलब कितना उसकी लिमिट होती है एनुअल हाउस होल्ड की इनकम की उनको दिया जाता है, तो इसका आंसर है 3 lakh per annum. Easy question, काफी एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। आपने जो मॉक टेस्ट दिए ना उधर से भी डायरेक्टली क्वेश्चन आ रखा है, आप जो फ्री वाला मॉक टेस्ट देने आए थे। चलो मैक्सिमम एलटीवी, शायद एलटीवी वाला क्वेश्चन वहीं पर था, एलटीवी वाला आपका एक बार मैं फिर से बोलने आता हूँ, आप प्लीज इरिटेट मत होना। 7 डेज पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने हाउसिंग लोन के बारे में डिस्कशन करा था कि ये पढ़ के जाना, उसमें भी स्पेसिफिकली बोल दिया था कि एलटीवी पढ़ के चलाना है, यहाँ से क्वेश्चन आ जाएगा। मैक्सिमम एलटीवी कितना हो सकता है अगर आपका जो लोन दिया जा रहा है वो 30 लाख से अबव है, 75 लाख तक है, तो इसमें 80% की एलटीवी, 80% से ज्यादा एलटीवी आप नहीं लेके जा सकते। चलो।
अब बोला कि in case where the cost, ये भी हाउसिंग लोन से है। देखो हाउसिंग लोन कितना इंपॉर्टेंट हो गया, यहाँ से आपके क्या कहते हैं दो क्वेश्चन डायरेक्ट आ गए। कह रहा है कि in case where the cost of housing dwelling units does not exceed dash amount, bank में ऐड करें स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू को आप ऐड कर सकते हो एलटीवी निकालते समय, मतलब उस पर लोन दिया जा, जो स्टैम्प ड्यूटी का अमाउंट है उस पर भी लोन दिया जा सकता है। एलटीवी निकालना है, कह रहा है वैल्यू में स्टैम्प ड्यूटी को ले जाओ, तो कह रहा है आपका लोन का अमाउंट बढ़ जाएगा ना थोड़ा सा। तो इस केस में कहा कि 10 लाख रुपए तक अगर आपका रेजिडेंशियल हाउस यूनिट का अगर कॉस्ट है तो उसमें आप स्टैम्प ड्यूटी को लेके जा सकते हैं। ये स्पेसिफिकली आपके जो हाउसिंग लोन के सर्कुलर को पढ़ाया गया था उसमें इन बातों को हाईलाइट करा गया था। आपके एमसीक्यू का भी पार्ट है दोनों के दोनों क्वेश्चन। चलो कुल इजी क्वेश्चन, फिर से इजी क्वेश्चन, एजुकेशन लोन के बारे में आपको बोला गया था कि पढ़ना है, credit मैनेजमेंट का पार्ट है, मॉड्यूल नंबर 4 का पार्ट है। कितना लोन आपका कोलेटरल आपको रिक्वायरमेंट नहीं होता है एजुकेशन लोन के अंदर, आंसर इज 7.5 लैक्स। ठीक है, अब ये क्वेश्चन 24 क्वेश्चन काफी लोगों का मतलब सही नहीं हुआ होगा। अब इसके अंदर स्पेसिफिकली मैं ऐसा क्यों करूँ, काफी जगह क्वेश्चन तो कहीं और इंस्टीट्यूट से भी मैच कर गए होंगे। अब यहाँ पर आपको बताया गया था जब हम हाउसिंग लोन पढ़ा रहे थे तो एक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का सर्कुलर था जो कह रहा था कि बैंक को चार्ज करना है होम लोन के ऊपर जो रेट है उसको किससे आपको मतलब लिंक करना है, तो वो है एक्सटर्नल बेंचमार्क बेस्ड लेंडिंग। ये क्यों करा गया था, इसका भी कॉन्सेप्ट दिया था आपको कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कह रहा है कि जो भी हम पॉलिसी रेट्स में चेंज वगैरह लेकर आ रहे हैं ना, वो हमारे जो लोग हैं जो अल्टीमेट कंज्यूमर है उन तक पास ऑन नहीं करा जा रहा। एमसीएलआर के बेसिस पे लेंडिंग हो रही है तो कह रहा है उसके अंदर है ना जो हम पॉलिसी रेट्स में चेंजेस लेकर आते हैं वो पास ऑन नहीं कर पाते, मतलब लोगों तक वो पहुँचता है उनका बेनिफिट। तो इस केस में चेंज लाया गया, बोला रिटेल लोन्स के अंदर, रिटेल लोन के अंदर credit मैनेजमेंट के रिटेल लोन के पार्ट के अंदर हमने हाउसिंग लोन एजुकेशन लोन को पढ़ा था, उसमें बोला था अगर रिटेल लोन आप दे रहे हो उसमें स्पेसिफिकली हाउसिंग लोन को मेंशन कर दिया, कह रहा है आपको उसको external benchmark based lending rate के ऊपर आपको क्या कहते हैं जो बेंचमार्क रेट लेना है वो एक्सटर्नल बेंचमार्क बेस्ड लेंडिंग होगा, जिसके अंदर पॉलिसी रेट्स को भी यूज करा जा सकता है। ठीक है ना, इंटेंट यही था कि आरबीआई जो भी पॉलिसी रेट में चेंजेस लेकर आ रहे हैं वो कस्टमर तक पास ऑन हो, कंज्यूमर तक पास ऑन करे। चलो अभी तक हमारा एक क्वेश्चन, सिर्फ एक क्वेश्चन एमआरआर का बाहर से है, अभी तक सारे के सारे क्वेश्चन आपके देखे दिखाए हैं। चलो मॉड्यूल नंबर 5 आता है मॉनिटरिंग एंड इम्पेयरमेंट एसेट्स। इसके अंदर अगर आपने लेक्चर्स देखा तो आपके क्वेश्चन ऐसे बने होंगे, स्पेसिफिकली लार्ज एक्सपोजर फ्रेमवर्क जो आपके क्वेश्चन थे, स्पेसिफिकली जो आपका क्या कहते हैं आ, कितनी लिमिट्स वगैरह सेट करी गई उसके ऊपर क्वेश्चंस रखे गए। इसी केस के अंदर आपका डायरेक्ट क्वेश्चन मैच कर गए। देखो चार्ज जो इक्वल राइट्स देता है, जो भी हम चार्जेस वगैरह क्रिएट करते हैं, तो इस केस के अंदर आपका आंसर है पारी पासू चार्ज। पारी पासू आपको क्या कहते हैं इक्वल राइट देता है, अगर लेंडर है दोनों ने क्या कहते हैं वर्किंग कैपिटल का लोन दे रखा है तो उसमें दोनों का राइट रहेगा स्टॉक के ऊपर, डेटर्स के ऊपर। तो पारी पासू चार्ज अगर आपने लेक्चर देखे चार्जेस के तो इजीली आप उसको कर पाए होंगे।
चलो question number 26, maximum loans against security of shares held in demat form. आपके नोट्स के अंदर इसके आगे इंपॉर्टेंट लिख रखा है, 10 लाख रुपीस की लिमिट है अगर आपका डीमैट फॉर्म में नहीं फिजिकल सिक्योरिटीज है। अगर डीमैट फॉर्म में तो उसका आंसर है 20 लाख पर बॉरोवर, ठीक है ना। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन को देखेंगे, banks are expected to identify large exposure framework के अंदर बोल रखा है आपकी लिमिट है सिंगल एंटिटी को कितना लोन दे सकते हैं और ग्रुप ऑफ एंटिटी को कितना, group of connected counter party को कितना दे सकते हैं। तो इसमें एक लिमिट है स्पेसिफिकली जिसके अंदर बोल रखा है कि अगर, अ, किसी एक एंटिटी का 5% से ज्यादा एक्सपोजर होता है तो उसके अंदर आपको अब क्या कहते हैं इन्वेस्टिगेशन करनी है, आपको चेक करना है इसकी कनेक्टेड काउंटर पार्टीज कौन सी है, तो वो लिमिट क्या है, तो उसका आंसर है 5%। Banks are expected to identify possible connected counter parties. इसके अंदर जो आपके नोट्स हैं उसके अंदर हर एक चीज को बोल्ड करा हुआ है, स्पेसिफिकली 5% की लिमिट को रेड में हाईलाइट कर रखा है। Banks are expected to identify possible connected counterparties on the basis of economic interdependence in all cases where the sum of all exposure to individual counterparty exceeds dash percent of the eligible capital base. ठीक है ना। चलो सिंगल काउंटर पार्टी पे limit, easy question, 20% question sir पढ़ा ही नहीं, सिंगल काउंटर पार्टी देखा सीधा लिमिट लगाया 20% ऑफ एलिजिबल कैपिटल बेस, ठीक है। C R I L C आपका मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट का भी क्वेश्चन है, इसके अंदर बोला are in C R I L C में क्या स्टैंड करता है, तो central repository of information on large credit, इसमें रिपोजिटरी करेक्ट आंसर। आपके दूसरे मॉक टेस्ट के अंदर सी आर आई एल सी की रिपोर्टिंग की लिमिट दे रखी थी, अमाउंट ऑफ लोन 5 करोड़, 5 करोड़, 5 करोड़ की लिमिट है। अगर 5 करोड़ से ऊपर का लोन जा रहा है 5 करोड़ तक, तो आपको रिपोर्टिंग करनी है। ये भाई लार्ज credit है, इनके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, ठीक है। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, अगर आपने सरफेसी एक्ट का लेक्चर देखा है तो एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी जो फाइनेंशियल एसेट्स को एक्वायर करती है उनको कन्वर्ट करती है सिक्योरिटाइजेशन नोट्स में। प्रोसेस सिक्योरिटाइजेशन होता है और सिक्योर, सिक्योरिटाइजेशन नोट्स निकल कर आते हैं, ठीक है ना। इजी क्वेश्चन। पीएसएल के ऊपर क्वेश्चन आ गया जी, डोमेस्टिक बैंक का टारगेट क्या है माइक्रो एंटरप्राइज के लिए 7.5%। सबके सबने अपने एमसीक्यूज में इसको कवर कर रखा होगा, कोई credit लेने की बात नहीं है, सबका सबका कवर्ड है ये, ठीक है। लोन्स अप टू, अच्छा इस क्वेश्चन को येलो हाईलाइट किस लिए कर रखा है, क्योंकि कुछ बच्चों ने बोला ये वाला क्वेश्चन आया था, कुछ कह रहे कि ये वाला क्वेश्चन नहीं आया था। जो आपकी पीएसएल की रिपेयर्स के ऊपर हो, हाउस के रिपेयर्स के ऊपर लिमिट है आ, आपका मेट्रोपॉलिटन सेंटर्स में या फिर अदर देन मेट्रोपॉलिटन सेंटर्स में, उसकी लिमिट है 10 लाख एंड 6 लाख की। तो ये कुछ बच्चे कह रहे क्वेश्चन आया था, कुछ कह रहे नहीं आया था, तो आप इसमें क्लैरिफिकेशन देंगे, ठीक है ना। पीएसएल की लिमिट रिपेयर्स के केस के अंदर ड्वेलिंग हाउसिंग के जो यूनिट्स है उनके ऊपर। चलो loans to individual education purpose के लिए, वोकेशनल कोर्स के लिए।
सीएसएल का टारगेट ट्वेंटी लाख रुपीस हर एक बंदे ने कवर कर रखा होगा। थर्टी फोर क्वेश्चन यहाँ पर हो गए हैं और थर्टी फोर क्वेश्चन में थर्टी थ्री क्वेश्चन डायरेक्टली है डायरेक्टली है। ठीक है जी? चलो, अब आता थोड़ा सा ग्रे एरिया जिसके अंदर स्कीम्स एंड आरबीआई के सर्कुलर आते हैं। पहला question easy question Vishwakarma question आना ही था। आपका क्या कहते हैं आरबीआई के सर्कुलर्स के अंदर कवर्ड फाइव परसेंट का आपको क्या कहते हैं, इसमें इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। अच्छा क्वेश्चन किसमें जैसे फ्रेम करा गया था वो बताएँगे। इसमें सबवेंशन की बात करी गई थी कि मैक्सिमम सबवेंशन कितना दे सकते हैं, वो पूछा गया था, या फिर कितना fixed rate of interest charge करते हैं। अगर सबवेंशन की बात करें तो वो एट परसेंट का आंसर है। अभी जितना मेरे को स्टूडेंट्स ने बताया वो फाइव परसेंट के हिसाब से ठीक वाला लग रहा है। पूछा गया था कितना इंटरेस्ट फिक्स वाला चार्ज कर सकते हैं। चलो गारंटी कवर अंडर सीजीटीएमएससी आप अगर मेरे एनरोल स्टूडेंट्स हैं तो दो दिन पहले ये अनाउंस करा गया था आपके कोर्स के अंदर, बैच के अंदर कि सीजीटीएमएससी की फ़ाइल ऐड करी गई है। इसको देखना ज़रूरी है। स्पेसिफिकली एक स्कीम पे स्ट्रेस दिया गया कि सीजीटीएमएससी तो आपको करनी चाहिए। अनाउंस भी करा गया, फ़ाइल भी डाली गई अलग से, आपको मतलब उसमें अनाउंसमेंट दी गई, तो I hope आपको वो इन्फॉर्मेशन तो मिली होगी। चलो, guarantee coverage under CGTMSE scheme for MSE, पाँच करोड़ की लिमिट है, कोई बड़ी बात नहीं है। उसके अंदर ये लीगल वेवर को भी पढ़ाया गया, ठीक है, पाँच करोड़ तो साढ़े पढ़ाते हैं, बट ये चीज को ध्यान रखा गया कि लीगल अगर आपका सीजीटीएमएससी में कोई केस लग जाता है तो बैंक को बोला यार ये लीगल वाला जो होता है ना, क्या कहते हैं, सिस्टम वगैरह आता है, यार आप दस लाख रुपए तक का क्लेम है तो छोड़ो इसको, वे, वेव कर दिया गया इसके अंदर। अगर आपका दस लाख रुपए तक का आ, क्या कहते हैं अमाउंट आउटस्टैंडिंग है तो उसमें बोला इसके इसके अंदर कोई लीगल वाले केसेस के अंदर जाने की जरूरत नहीं, दस लाख का क्लेम, क्लेम है तो छोड़ दो, ठीक है ना। चलो आ, इसमें क्या होता है ना कि अगर जो बैंक है उनको सीजीटीएमएससी से पैसा लेना होता है तो इसके अगेंस्ट ना केसेस वगैरह करने होते हैं, तब जाके गवर्नमेंट सीजीटीएमएससी स्कीम के अंदर पैसा देती है। तो बैंक्स को बोला यार छोड़ो दस लाख का अमाउंट है ले लो लोन, गवर्नमेंट कह रही है हमसे ले लो, ऐसी कोई लीगल वाला केस वेस छोड़ो मत करो। चलो thirty eight question, banks are mandated not to opt, वो कोलेटरल सिक्योरिटी आपको नहीं लेनी अगर आप एमएससी सेक्टर के अंदर क्या कहते हैं लोन दे रहे हैं, तो टेन लाख रुपीस की इसकी लिमिट है। एक नेट इंटरेस्ट मार्जिन के ऊपर क्वेश्चन आया, अगर आप इसको लॉजिक के ऊपर भी करते हैं तो इसको अटेम्प्ट कर लेते हैं। नेट इंटरेस्ट मार्जिन के अंदर बोला गया मनी दैट, इसमें मार्जिन के इंटरेस्ट का बैंक जितना लोन पे चार्ज कर रही है और जितना डिपॉजिट पे दे रही है उसका डिफरेंस, वही नेट इंटरेस्ट का मार्जिन है। बैंक जितना लेती है इंटरेस्ट और जितना आगे दे देती है उसका डिफरेंस ही तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है, ठीक है। आरबीआई रिव्यू credit पॉलिसी, अब ये वाला क्वेश्चन जो बच्चे आरबीआई की सर्कुलर्स को पढ़ते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी को देखते हैं, तो उनका क्वेश्चन ये सही होगा, क्योंकि आरबीआई जब भी मॉनेटरी पॉलिसी लेके आते हैं तो उसको बाय मंथली बोला जाता है, तो ये क्या है वंस इन टू मंथ, ठीक है ना। रिव्यू कब करा जाता है मॉनेटरी पॉलिसी को, ये आरबीआई के लिए तो credit पॉलिसी ही है ना।
चलो आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सर्कुलर्स में covered. Okay, the financial limit of loan, जो तरुण वाला लोन है मुद्रा स्कीम के अंदर, उसकी लिमिट पूछी गई 5 लाख टू 10 लाख। ठीक है, अब आगे क्वेश्चन आते हैं स्कीम के स्पेसिफिक जो डिटेल्स में घुस गए। पीएम स्वनिधि के अंदर जो मैक्सिमम लोन का अमाउंट है थर्ड ट्रांच के अंदर, उसकी लिमिट पूछी गई 50,000। इसका स्वनिधि के अंदर आपका टेन्योर भी पूछा गया, जिसका आंसर है 36 मंथ्स। एक आपका क्वेश्चन आया प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के अंदर, कहा कि मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस के लिए मैक्सिमम लोन की लिमिट क्या है। Correct answer is 25 lakh rupees. इसमें पूछा गया कि सीलिंग इनकम के ऊपर क्या सीलिंग है अगर आपको प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के अंदर लोन लेना है, तो ऐसे कोई भी सीलिंग नहीं है। चलो, maximum loan under credit guarantee credit enhancement scheme for schedule caste, तो इसके अंदर जो आपका आंसर है वो है 5 करोड़ रुपीज है। आई होप आप सभी को बहुत मजा आएगा प्रोफेशनल नॉलेज के एग्जाम में अपीयर करके, प्रोफेशनल नॉलेज एग्जाम के क्वेश्चंस को पढ़ के, प्रोफेशनल नॉलेज को गेन करके। अब आपको सारी की सारी नॉलेज को अप्लाई करना है अपने इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू के लिए आपको एग्जैक्टली पढ़ना क्या है, तो वो मॉड्यूल 4 ही है, रेशियो एनालिसिस है, बैलेंस शीट का अंडरस्टैंडिंग है, और कुछ भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं। कोई सीलिंग वीलिंग नहीं पूछी जाएगी, क्या लिमिट्स वगैरह क्या अमाउंट है वो नहीं पूछा जाएगा आपसे। अब लॉजिक के ऊपर क्वेश्चन आएंगे, ओवरड्राफ्ट, सीसी वगैरह क्या होता है। जो हमारे बैलेंस 4 क्वेश्चन रह गए वो आप सारे मिलकर बताएंगे। और अगर आपको कंटेंट में मजा आया पढ़ने का, आपको लगता है आपका एग्जाम क्रैक होगा, तो आप प्लीज कमेंट करें। एंड thanks a lot आप सभी के विशेष के लिए। चलो इस सेशन को हम यहीं पे रोकेंगे। Okay, tata, bye bye.